C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा सात के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग दो।
Apni Zaban, सातवीं जमात के लिए Urdu की दरसी किताब।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग दो का नवा सबक।
सबक नंबर नौ, Saalim Ali. सफ़ा नंबर सत्तावन,
आसमान की तरफ उड़ते हुए, दरख्तों पर बैठे हुए, चहचहाते हुए परिंदों की दुनिया भी कितनी रंगारंग है। हमारे मुल्क के नामवर माहिर तुयूर ornithologist Saalim Ali ने अपनी सारी जिंदगी इसी दुनिया में गुजार दी। Saalim Ali का असल नाम माजुद्दीन अब्दुल अली था। वो 12 नवंबर 1896 को पैदा हुए। जिंदगी भर उन्हें परिंदों से दिलचस्पी रही। उन्हें पूरी दुनिया में परिंदों का एक बहुत बड़ा आलिम ornithologist समझा जाता है। उन्होंने परिंदों के बारे में ऐसी मालूमात जमा की हैं कि पढ़कर हैरत होती है। बचपन ही से उन्हें परिंदे अच्छे लगते थे। वो घंटों फिजा में चिड़ियों को उड़ते हुए देखते रहते थे। जब वो दस साल के थे तो एक बार किसी शिकारी ने एक गौरैया शिकार की। जब वो जमीन पर गिरी तो Saalim Ali दौड़ कर गए और उसे उठा लिया। उन्होंने चिड़िया की गर्दन पर एक पीला धब्बा देखा। वो दौड़ते हुए अपने चचा अमीरुद्दीन तैयब जी के पास आए और उनसे पूछने लगे कि ये कौन सी चिड़िया है। उनके चचा खुद भी शिकारी थे, लेकिन वो भी उस चिड़िया को नहीं पहचान सके। उनके चचा Saalim Ali को साथ लेकर बंबई नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी गए और उसके एजाजी सेक्रेटरी डब्ल्यू मिलियट से मुलाकात की। मिलियट को यह देखकर बड़ी हैरत हुई कि Saalim Ali को परिंदों से इतनी दिलचस्पी है। उन्होंने Saalim Ali को मुर्दा चिड़ियों के जिस्म दिखाने शुरू किए। उन जिस्मों का भराव करके उन्हें वहां रखा गया था। Saalim Ali ने ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि चिड़ियों की इतनी किस्में होती हैं।
सफ़ा नंबर अट्ठावन।
उसके बाद Saalim Ali natural history society में बराबर जाने लगे। उन्होंने वहां चिड़ियों को पहचानना और मुर्दा चिड़ियों की खाल में भराव करना यानी स्टफिंग सीख लिया।
एक दिलचस्प बात यह है कि Saalim Ali के पास किसी यूनिवर्सिटी की डिग्री नहीं थी। उन्होंने एक बार कॉलेज में दाखिला लिया तो था, लेकिन रियाजी में उन्हें कोई दिलचस्पी नहीं थी, इसलिए उन्होंने कॉलेज छोड़ दिया।
सफ़ा नंबर उनसठ।
उनके बड़े भाई बर्मा में कानों की खुदाई का काम करते थे। सालिम वहाँ चले गए ताकि उनकी मदद कर सकें। लेकिन वहाँ वो जंगलों में घूमते फिरते और चिड़ियों को ढूंढते रहते थे। आखिर वो दोबारा बंबई आ गए। यहाँ उन्होंने इल्म हैवानात यानी जूलॉजी में एक कोर्स मुकम्मल कर लिया और बम्बई नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी में मुलाजिम हो गए। बाद में ये मुलाजमत छूट गई। Saalim Ali लंबे अरसे तक परिंदों का मुताला करते रहे। वो सुनी सुनाई बातों पर भरोसा नहीं करते थे, बल्कि खुद मुशाहिदा और तजुर्बा करके मालूमात हासिल करते थे। उन्होंने खासी लंबी मुद्दत तक बया यानी वीवर बर्ड के बारे में जानकारी हासिल की। तीन चार महीनों तक घंटों सुबह से शाम तक Saalim Ali इस चिड़िया के रहन सहन और आदतों का मुशाहिदा करते रहे। 1930 में उन्होंने अपनी मालूमात को किताब की शक्ल में पेश किया। इस किताब से पूरी दुनिया में उनकी शोहरत फैल गई। बचपन ही से Saalim Ali हिंदुस्तानी परिंदों पर एक किताब लिखना चाहते थे। जो किताबें मौजूद थीं, उनमें बहुत सी कमियाँ थीं। चुनांचे 1941 में उन्होंने इस कमी को पूरा करना चाहा। इसके लिए The Book of Indian Birds के नाम से एक इंतहाई दिलचस्प किताब लिखी। इसमें रंगीन तस्वीरों के ज़रिए परिंदों की पहचान कराई गई है। एक आम आदमी भी इन खूबसूरत तस्वीरों के ज़रिए आसानी से किसी चिड़िया को पहचान सकता है और उसके बारे में ज़रूरी मालूमात हासिल कर सकता है। Saalim Ali ने चिड़ियों के मुशाहिदे और मालूमात के लिए कई बार दूसरे मुल्कों के सफ़र भी किए। उन्हें बड़े बड़े एजाज़ात दिए गए। उनकी खूब तारीफ़ हुई। डिग्रियों और इनामात से नवाजा गया। पूरी दुनिया में उनकी खिदमात को तस्लीम किया गया। हमारी हुकूमत ने उन्नीस सौ अट्ठावन में Saalim Ali को पद्म भूषण का, फिर 1976 में पद्म विभूषण का एजाज़ दिया। ये हमारी हुकूमत का दूसरा सबसे बड़ा कौमी एजाज़ है। उन्नीस सौ सतासी में Saalim Ali का इंतकाल हुआ। उनकी मौत से परिंदों ने अपना एक गहरा और सच्चा दोस्त खो दिया है।
सफ़ा नंबर साठ। मानी याद कीजिए। नामवर,
मशहूर, मारूफ।
त्यूर,
तीर और तायर की जमा, परिंदे।
रियाजी,
हिसाब।
काने,
कान की जमा, खाने जहाँ से मादनियात जैसे लोहा, कोयला, तांबा वगैरह निकाली जाती हैं।
मुशाहिदा करना,
मुआयना करना, देखना।
एजाज़,
रुतबा, इज़्ज़त।
मनसब।
ओहदा, रुतबा।
सोचिए और बताइए। सवाल एक,
Saalim Ali का असल नाम क्या था?
सवाल दो,
Saalim Ali को ornithologist क्यों कहा गया है?
सवाल तीन,
Saalim Ali के शिकारी चचा का नाम क्या था?
सवाल चार,
Saalim Ali ने नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी में जाकर कौन सा काम सीखा?
सवाल पाँच,
Saalim Ali पूरी दुनिया में क्यों मशहूर हुए?
सवाल छः,
1941 में Saalim Ali की कौन सी किताब शाये हुई और उसमें क्या बयान किया गया है?
सवाल सात,
पूरी दुनिया में उनकी खिदमात को तस्लीम किया गया। इस जुमले का क्या मतलब है?
सवाल आठ।
Saalim Ali को कौन से कौमी एजाज़ मिले?
सफ़ा नंबर इकसठ। खाली जगह को सही लफ्ज से भरिए। एक, परिंदों की दुनिया भी कितनी खाली जगह दुनिया है।
दो, मुल्क के नामवर माहिर खाली जगह Saalim Ali थे।
तीन, Saalim Ali खाली जगह को पैदा हुए।
चार, वो दस साल के थे तो एक बार किसी शिकारी ने एक खाली जगह शिकार किया।
पाँच, Saalim Ali ने नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी मुंबई के एजाज़ी सेक्रेटरी खाली जगह से मुलाकात की।
छह, Saalim Ali ने मुर्दा चिड़ियों की खाल में खाली जगह सीख लिया।
सात, Saalim Ali के पास किसी यूनिवर्सिटी की खाली जगह नहीं थी।
आठ, Saalim Ali ने खाली जगह में एक कोर्स मुकम्मल किया।
नौ, उन्होंने खासी लंबी मुद्दत तक खाली जगह के बारे में जानकारी हासिल की।
दस, Saalim Ali को 1976 में खाली जगह एजाज़ दिया गया।
दिए हुए लफ्ज़ों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। परिंदों,
जिंदगी,
मालूमात,
फ़िज़ा,
एज़ाज़,
खिदमात।
हुकूमत, अमली काम।
आप परिंदों के बारे में जो कुछ जानते हैं कम से कम एक सफ़े में लिखिए।
याद रखिए।
Saalim Ali को ornithologist कहा गया है और पूरी दुनिया में Saalim Ali को परिंदों का एक बहुत बड़ा आलिम समझा जाता है। कहा जाता है कि वो परिंदों की ज़बान समझते थे और उनसे बातें करते थे। Saalim Ali ने परिंदों के बारे में कई किताबें लिखी हैं।
सफ़ा नंबर बासठ। गौर करने की बात।
इस सबक में Saalim Ali की परिंदों से मोहब्बत का बयान किया गया है। कहा जाता है कि वो परिंदों से गैर मामूली मोहब्बत करते थे, उनकी ज़बान समझते थे और उनसे बातें करते थे। उन्होंने अपने मुशाहिदे और तवील तजुर्बे की बुनियाद पर परिंदों के बारे में बहुत सी मालूमात जमा की। ये मालूमात उनकी किताबों में यकजा कर दी गई हैं। हमारे ज़माने में वो परिंदों के सबसे बड़े दोस्त थे। उनकी खिदमात को पूरी दुनिया में सराहा गया और इन खिदमात के एतराफ़ में कई एजाज़ात दिए गए।
इसी के साथ Apni Zaban भाग दो का नवा सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक दस आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.